ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो मिथुन के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये वीडियो है आने वाले महीने यानी कि सितंबर 2023 के मासिक राशिफल के बारे में। कैसा रहेगा सितंबर का महीना मिथुन के लिए? जो मेरा मासिक राशिफल होता है वो जीवन की प्रमुख चीज़ों पर आधारित होता है, जैसे कि सामान्य विश्लेषण, career, business, income, investment, love life, married life, students और सेहत। और इसके साथ ही वीडियो के अंत में कुछ उपाय भी बताता हूँ। टेक्निकली लग्न राशि और चंद्र राशि से अलग अलग राशिफल नहीं बन सकते, इसलिए यदि आपकी लग्न राशि या चंद्र राशि मिथुन है, दोनों ही गाइडेंस के लिए इस राशिफल को अवश्य देख सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं इस महत्वपूर्ण वीडियो का, जो कि है मिथुन के लिए। शुरुआत करेंगे हमेशा की तरह सामान्य विश्लेषण के साथ। देखिए, जो महीना है सितंबर का, ये काफ़ी शुभता आपके लिए वापस लेकर आएगा। जो अगस्त का महीना था वो काफ़ी उतार चढ़ाव भरा रहा होगा कई लोगों के लिए, क्योंकि अगस्त का महीना एक ऐसा महीना था जहाँ पे कई ग्रह वक्री हो गए थे, जिसमें से आपके लग्न के स्वामी यानी कि बुध भी एक ग्रह थे। बुध वक्री हो गए थे, शुक्र वक्री हो गए थे, शनि वक्र अवस्था में जून में ही आ गए थे और अगस्त तक आते आते अतिवक्र हो गए थे। हर ग्रह की अलग अलग चाल होती है, वक्र, अतिवक्र, मार्गी, चारी, अतिचारी, स्थिर। तो शनि महाराज अगस्त तक आते आते अतिवक्र हो गए थे, तो बहुत सारे वक्री ग्रहों का प्रभाव था और ऐसे में जीवन में उथल पुथल आती है। ऐसे टाइम पे जीवन में स्थिरता की कमी होती है और ये सब आपने अनुभव किया होगा अगस्त के महीने में, क्योंकि आपके स्वयं लग्न के स्वामी बुध वक्री हो गए थे। तो ऐसे में व्यक्ति गलत निर्णय लेता है। तीसरे भाव में थे तो भाई बहनों के साथ कुछ प्रॉब्लम हो सकती है, कलीग्स के साथ प्रॉब्लम हो सकती है, कम्युनिकेशन गैप आ सकते हैं। तो ये सब आपने झेला होगा। लेकिन ये जो सितंबर का महीना है ये सकारात्मकता की वृद्धि अवश्य करेगा। कारण यही है कि वो जो ग्रह वक्री हुए थे वो इस महीने धीरे धीरे करके मार्गी होना शुरू हो जाएंगे। शुक्र महीने के शुरुआती भाग में ही मार्गी हो जाएंगे, बुध मध्य में मार्गी हो जाएंगे और शनि की जो अतिवक्र चाल थी, जहाँ पे वो बहुत तेज गति से पीछे जा रहे थे, उनकी उस इंटेंसिटी में भी कमी आएगी। तो ये जो महीना है सितंबर का, मिथुन के लिए शुभता अवश्य लेकर आ रहा है। लेकिन जहां इतने सारे ग्रह वक्री से मार्गी हो रहे हैं, एक बहुत महत्वपूर्ण ग्रह बृहस्पति, देवगुरु बृहस्पति वक्री हो रहे हैं। तो इस वीडियो में हम इन्हीं सब चीज़ों पर चर्चा करेंगे कि क्या-क्या प्रभाव रह सकता है इन सब ग्रहों का आपके जीवन पर। तो शुरुआत लग्न से ही करते हैं। लग्न पर डायरेक्टली किसी भी ग्रह का प्रभाव नहीं है, क्योंकि ना ही किसी की दृष्टि है, ना ही कोई ग्रह आएगा लग्न में।
तो लग्न से त्रिकोण स्थान भी देखने चाहिए ऐसी स्थिति में। तो लग्न से पंचम में केतु है और केतु पंचम को छोड़ने वाले हैं और जाते जाते केतु कभी कभी बहुत अच्छा प्रभाव दे देते हैं। तो क्रिएटिविटी आपकी बहुत अच्छी रहेगी, आपके बच्चों से संबंधित आपको कुछ अच्छा परिणाम देखने को मिल सकता है और कहीं ना कहीं अपने ऊपर विश्वास थोड़ा आपका बढ़ेगा। जो लोग रिसर्च बेस्ड कुछ करते हैं उनके लिए महीना बहुत अच्छा रहने वाला है। और लग्न से नवम में जो कि त्रिकोण स्थान बन जाता है शनि है, और शनि की जो इंटेंसिटी है जैसा मैंने कहा वो वक्र अवस्था में कम हो रही है, तो भाग्य का भी साथ आपको इस महीने मिलता हुआ दिख रहा है। अब लग्न पर किसी ग्रह का प्रभाव नहीं है, इसलिए सीधा हम देखेंगे लग्न के स्वामी को यानी कि बुध महाराज को। बुध महाराज आपके तीसरे भाव में हैं और 15-16 तारीख तक वो वक्री रहेंगे। अच्छी चीज़ यह है कि 15-16 तारीख तक ही वो बुध आदित्य योग बनाकर बैठेंगे और बुध आदित्य योग बनता है आदित्य के साथ यानी कि सूर्य महाराज के साथ, और वो तीसरे घर के स्वामी हैं, यानी कि इस महीने आपका साहस बढ़ेगा, पराक्रम बढ़ेगा। जो करने की चेष्टा थी, जो करने की इच्छा थी, वो इच्छाएं, वो चेष्टाएं पूरी होंगी आपके पराक्रम के दम पर, आपके कम्युनिकेशन स्किल्स के दम पर और आपके लॉजिकल जो एक लॉजिकल नॉलेज है उसके दम पर। तो ये महीना आपके लिए बहुत श्रेष्ठ, बहुत श्रेष्ठतम दिख ही रहा है। तीसरे भाव में बुध पूरे महीने ही बैठे रहेंगे, क्योंकि मार्गी तो हो जाएंगे लेकिन राशि परिवर्तन इस महीने नहीं करेंगे। इस महीने की खास चीज़ ये है कि केवल सूर्य ही, एक ही ग्रह इस महीने राशि परिवर्तन कर रहा है। चंद्रमा को हम मासिक राशिफल में कंसीडर नहीं करते क्योंकि मैं उस पर साप्ताहिक राशिफल अलग से बनाता ही हूँ, लेकिन बाकी कोई ग्रह भी, कोई भी ग्रह राशि परिवर्तन इस महीने नहीं करेगा सूर्य महाराज को छोड़कर। तो बुध पर ये जो प्रभाव है सूर्य महाराज का, बुध आदित्य योग का, ये अच्छा रिजल्ट आपको देगा। शनि महाराज की दृष्टि भी है और शनि क्योंकि नवम भाव के स्वामी हैं तो आपको भाग्य का साथ अवश्य मिलेगा। और क्योंकि शनि अष्टम के स्वामी भी हैं, यानी कि अचानक से कुछ लाभ मिल सकता है, अचानक से कोई काम बन सकता है। और बुध आपके लिए लग्न लग्न के स्वामी के साथ साथ चौथे घर के भी स्वामी हैं, प्रॉपर्टी का स्थान, और अष्टम भाव एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी का होता है, दोनों का मिलन हो रहा है। यानी कि अगर एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी से जुड़ा कुछ वाद विवाद चल रहा था, कोई प्रॉब्लम चल रही थी, उससे आपको इस महीने छुटकारा मिल सकता है या एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी से कोई लाभ आपको प्राप्त हो सकता है। एक महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि बृहस्पति महाराज की दृष्टि रहेगी लग्न के स्वामी बुध पर, क्योंकि बृहस्पति ग्यारहवें घर में बैठे हैं और आपके लाभ, आपके तीसरे भाव में बैठे बुध को देख रहे हैं। अब बृहस्पति अपने में नैसर्गिक शुभ ग्रह हैं, उसमें कोई डाउट नहीं है। तो जब वो लाभ स्थान में बैठकर आपके लग्न के स्वामी को देखेंगे, यानी कि आपको अच्छे रिजल्ट अवश्य देने वाले हैं। कई तरह के लाभ प्राप्त होंगे, कई तरह की इच्छाएं पूरी होंगी।
ध्यान ये देना है कि बृहस्पति भी इस महीने वक्री हो रहे हैं चार सितंबर को। कोई ग्रह वक्री होता है तो बहुत स्ट्रांग हो जाता है। जो लोग ज्योतिष को थोड़ा जानते हैं उनको पता होता है कि जब ग्रह वक्री होता है तो उसको चेष्ट बल मिल जाता है, तो चेष्ट बल ग्रह को बहुत स्ट्रांग कर देता है। तो बृहस्पति आपके लिए सातवें घर के स्वामी है, लग्न के स्वामी को देख रहे हैं, यानी कि बिजनेस में लाभ होगा क्योंकि बृहस्पति स्ट्रांग हो रहे हैं और लाभ स्थान में बैठकर। बृहस्पति दसवें घर के स्वामी हैं, लाभ स्थान में बैठकर वक्री हो रहे हैं और देख रहे हैं बुध को, यानी कि करियर में अपने कार्य क्षेत्र में भी आगे बढ़ेंगे। तो ये सारी अच्छी चीज़ें हैं, लेकिन ज्योतिष में अलग अलग एंगल से देखना पड़ता है। बृहस्पति भले ही आपके लिए शुभ ग्रह हैं, भले ही आपके लिए केंद्रों के स्वामी हैं, लेकिन सेम टाइम पर आपके बाधक भी बन जाते हैं, क्योंकि द्विस्वभाव जो लग्न होते हैं उनके लिए सप्तम भाव और उसके स्वामी बाधकेश भी होते हैं, बाधक बनते हैं। तो बाधक ग्रह लग्न के स्वामी को देख रहा है, यानी कि बिजनेस में और कार्यक्षेत्र में ऑब्स्टिकल्स अवश्य आने वाले हैं। मैं ये नहीं कह रहा बुरा होगा, लेकिन ऑब्स्टिकल्स अवश्य आएंगे, स्मूथ काम नहीं रहेगा। वो आप भले ही जॉब करते हो या बिजनेस करते हो, और क्योंकि वो ग्यारहवें घर में ही वक्री हो रहे हैं और बाधकेश बाधक हैं आपके, इसीलिए हो सकता है आपकी कोई इनकम भी इस महीने कुछ टाइम के लिए अटक जाए या डिले हो जाए। डिनाइल नहीं होगा, पैसा अवश्य आएगा, लेकिन डिले जो आपको फ्रस्ट्रेट करेगा, ऑब्स्टिकल्स जो आपको फ्रस्ट्रेट करेंगे, उसके लिए तैयार हो जाएगा। तो ओवरऑल बृहस्पति भी आपको अच्छे प्रभाव दे रहे हैं, लेकिन वो अपना बाधक होने का जो कर्तव्य है उसको भी आपके लिए निभाएंगे ही। दूसरे घर में शुक्र मार्गी हो जाएंगे चार तारीख को, आसपास ही हो रहा है बुध बृहस्पति और शुक्र का, बृहस्पति वक्री हो जाएंगे चार को और शुक्र मार्गी हो जाएंगे। तो शुक्र धन स्थान में आपके लिए मार्गी हो रहे हैं और शुक्र आपके बारहवें घर के स्वामी हैं, यानी कि विदेश से संबंधित लाभ होंगे। विदेश से संबंधित काम करते हैं तो पैसा आएगा, लेकिन कहीं ना कहीं बारहवें घर के स्वामी जब धन स्थान में बैठते हैं, यानी कि खर्चा करवाते हैं, सेविंग्स पर असर पड़ता है, तो अपने खर्चों को लेकर थोड़ा नियंत्रित रहिएगा। लेकिन यही शुक्र पंचम के स्वामी भी हैं तो ये लक्ष्मी योग भी बना रहे हैं, यानी कि धन तो आएगा लेकिन खर्चे आपके अवश्य बढ़ेंगे। मंगल चौथे घर में बैठे रहेंगे और दिग्बल उनका खत्म हो जाएगा। वैसे मंगल का चौथे घर में बैठना प्रॉपर्टी के लिए अच्छा होता है, आपके लिए लाभ स्थान के स्वामी है मंगल, तो आपके लिए चौथे भाव में बैठेंगे तो प्रॉपर्टी दिलवा सकते हैं। प्रॉपर्टी खरीदने के लिए, प्रॉपर्टी बेचने के लिए, प्रॉपर्टी संबंधित कार्य के लिए, कंस्ट्रक्शन कराने के लिए समय अच्छा है, नो डाउट। लेकिन मंगल का दिग्बल खत्म हो चुका है तो कार्य क्षेत्र में अथॉरिटी नहीं रहेगी, आपके कामों में गलतियां निकाली जाएगी। आप बड़ी पोस्ट पे भी यदि काम करते हैं तो ये महीना ऐसा है जब आपके जूनियर्स भी आपके खिलाफ विद्रोह कर सकते हैं, तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखिएगा। प्रॉब्लम क्या है कि सूर्य भी आ जाएंगे कन्या राशि में, जो कि आपका चौथा भाव है, और वहां पर आकर वो भी दिग्बल खत्म अपना कर देंगे। तो कार्य क्षेत्र में ये मान के चलिएगा कि आपकी अथॉरिटी बहुत कम रहेगी।
देखिए क्या होता है कि अगर आप बहुत बड़ी पोजीशन पे काम नहीं करते तो इतनी अथॉरिटी होती भी नहीं है, लेकिन वह लोग जो बहुत बड़ी पोजीशंस पे काम करते हैं उनके लिए महीना चैलेंजिंग होने वाले होगा, क्योंकि आपके हर एक्शन को चैलेंज किया जाएगा, आपके हर ऑर्डर को चैलेंज किया जाएगा और आपके जूनियर्स आपकी बातें ढंग से नहीं सुनेंगे। तो उसके लिए तैयार हो जाएगा, अपने आप को उसके लिए तैयार कर लीजिएगा। केतु जैसा मैंने कहा था शुरू में पंचम में बैठे हैं, अब अपना अच्छा प्रभाव दिखाना शुरू करेंगे। कुछ मंत्र साधना करना चाहते हैं, कोई और साधना करना चाहते हैं, कुछ सीखना चाहते हैं, उन सब चीज़ों के लिए जो महीना है काफ़ी अच्छा है, क्योंकि केतु जाते जाते, केतु अक्टूबर में राशि परिवर्तन करके चौथे भाव में आ जाएंगे, जाते जाते आपको कुछ ना कुछ गुरु मंत्र, कोई साधना, कुछ ना कुछ ऐसा सिखा कर जा सकते हैं। तो यदि आपका इन सब चीज़ों में इंटरेस्ट है तो इस समय का लाभ आपको अवश्य उठाना है। और राहु लाभ स्थान में बने रहेंगे और वो कहाँ पे आने के लिए तैयार हैं? वो तैयार हैं आपके दसवें घर में आने के लिए। जो लोग विदेश जाना चाहते थे कार्य क्षेत्र के लिए, कार्य क्षेत्र में, करियर में, अपनी जॉब के लिए विदेश जाना चाहते थे, उनके लिए समय बहुत अच्छा है, क्योंकि अभी राहु लाभ स्थान में बैठे हैं और आ जाएंगे दसवें घर में। लंबा अरसा विदेश जाने के लिए अच्छा है, अभी से अपने प्रयत्न स्टार्ट कर लीजिए। तो ओवरऑल देखा जाए आपके लिए ये जो महीना है शुभता लेकर आ रहा है, प्रेरणा लेकर आ रहा है, उत्साह लेकर आ रहा है और बहुत सारा एक सकारात्मकता की अनुभूति आपको देकर जाएगा। कुछ विशेष योगों की बात कर लेते हैं। उभयचार योग आपके लिए बन रहा है, जो कहीं ना कहीं जीवन को एंजॉय करने के लिए, जीवन की लग्जरीज को एंजॉय करने के लिए बहुत अच्छा होता है। आपके लिए बुध आदित्य योग बना रहेगा लंबे अरसे तक, तो ये भी अच्छा है, स्टूडेंट्स के लिए अच्छा है, बुद्धिमती का बुद्धिमत्ता का उपयोग कर पाएंगे। राजलक्ष्मी योग आपके लिए बन रहा है, कहीं ना कहीं धन अचानक से बढ़ सकता है और अटका हुआ भी पैसा यहाँ पे आपका आ सकता है। तो अच्छे योग बन रहे हैं, इनका लाभ उठाइएगा। कुछ विशेष प्रिडिक्शंस मेरी तरफ से। ये महीना ओवरऑल बहुत अच्छा है। एक चीज़ का बहुत ध्यान देना है कि अपने आप जिन लोगों पर बहुत विश्वास करते हैं उनसे आपको इस महीने धोखा मिल सकता है। तो अपने इनोसेंस का किसी को फ़ायदा ना उठाने दें, क्योंकि उसकी संभावना इस महीने बहुत बन रही है। कई ऐसे मौके आएंगे इस महीने जब आपको खुशी की अनुभूति होगी, आपके लिए अच्छा न्यूज़ आएगा, आपके घर वालों के लिए कोई अच्छी न्यूज़ आ सकती है। और ये महीना आपको लोगों की हेल्प करने की भी मदद करने का भी अवसर प्राप्त होगा। अगर आप उस पोजीशन पे हैं कि आप लोगों की हेल्प कर सकते हैं तो ये महीना वो अवसर आपको प्राप्त होंगे, वो चैरिटी हो, किसी और की मदद हो, यदि आपको ऐसा मौका मिलता है तो अवश्य वो चीज़ कीजिएगा। ये महीना बहुत क्रिएटिव रहेंगे, जैसा मैंने शुरू में कहा, बहुत क्यूरियस रहेंगे और जो व्यक्ति क्यूरियस होता है वही कहीं ना कहीं आगे बढ़ता है। एक चीज़ बस कहूँगा कि इस महीने सारा अपना ध्यान केवल कार्यक्षेत्र में या बिजनेस में या पैसा कमाने पर मत लगाइएगा, थोड़ा सा अपने आप को समय दीजिएगा, एंटरटेनमेंट की चीज़ों पर जाइएगा, मूवी देखिएगा, बाहर जाइएगा फैमिली के साथ, क्योंकि हो सकता है इस महीने आपका पूरा ध्यान अपने कार्यक्षेत्र पे या काम पे चले जाए, उसके कारण वर्क लाइफ बैलेंस में कमी आ सकती है।
ये महीना अध्यात्म की तरफ जाने के लिए भी अच्छा है, ये महीना किसी तीर्थ स्थल पर जाने के लिए भी अच्छा है और कहीं ना कहीं कई बहुत सारी इच्छाएं आपकी इस महीने पूरी होंगी। आप खुद देखेंगे कि कुछ ऐसी इच्छाएं जो आप भूल चुके थे कि नहीं ये तो पूर्ण होंगी नहीं, उसके बारे में कोई उम्मीद पुनः जाग सकती है। ये महीना कहीं ना कहीं अपने आप को जानने के लिए बहुत अच्छा है। हम आज की भागदौड़ की ज़िंदगी में दूसरे लोगों को जानने में इतना व्यस्त हो जाते हैं कि अपने आप को जानना भूल ही जाते हैं। ये महीना लेकिन अपने आप को एनालाइज करने के लिए एक समय होता है जब आपको बैठकर सेल्फ एनालिसिस करना होता है और ये महीना उसके लिए बहुत अच्छा है, बहुत शुभ है और कहीं ना कहीं विश्वास भी आपका इस पूरे महीने बढ़ता चला जाएगा। कुछ नेगेटिव पॉइंट्स, कभी-कभी डिटर्मिनेशन की कमी हो जाएगी और उसके कारण मौके हाथ से निकल जाएंगे। आप कुछ चीज़ें समझ नहीं पाएंगे, स्पेशली कार्य क्षेत्र में होगा। सब कुछ अच्छा चलते हुए भी कुछ छोटी-छोटी बेसिक चीज़ें आप समझ नहीं पाएंगे, उसके कारण प्रॉब्लम होगी और पर्सनल लाइफ में भी ये हो सकता है। और इसके साथ ही जल्दबाजी के चक्कर में आगे बढ़ने के चक्कर में, जल्दबाजी से आगे बढ़ने के चक्कर में अपना कुछ बड़ा नुकसान करा सकते हैं। इन सब चीज़ों पर आपने विचार कर लिया, काम कर लिया, तो फिर भी आपका महीना, ये जो नेगेटिव चीज़ें हैं इनसे अगर आप दूर रह गए तो महीना आपका और भी अच्छा रहेगा। ओवरऑल महीना शुभ है, इसका लाभ उठाइएगा। करियर की तरफ चलते हैं। करियर के लिए देखिए महीना अच्छा है, बुरा नहीं है। जैसा मैंने सामान्य विश्लेषण में कहा था कि आपके दसवें घर के स्वामी बृहस्पति हैं और वो वक्री हो रहे हैं, स्ट्रांग हो जाएंगे, लेकिन वो आपके बाधकेश भी हैं, इसीलिए इस महीने में ऑब्स्टिकल्स अवश्य आएंगे। स्ट्रांग हो रहे हैं यानी कि आगे बढ़ने की अपॉर्चुनिटीज़ भी आएंगी, लेकिन स्मूथ कुछ नहीं रहेगा। ऐसा मत समझिएगा कि कुछ बहुत ईजीली आपको प्राप्त होने वाला है। हर कार्य के लिए मेहनत ज़्यादा करनी पड़ती है, करनी पड़ेगी, क्योंकि बृहस्पति वक्री हो रहे हैं। जब ग्रह वक्री होता है तो उसके अंदर क्षमता बहुत आ जाती है रिजल्ट अच्छे देने के लिए, लेकिन ये याद रखिएगा कि वक्री ग्रह बिना परिश्रम के, बिना डबल परिश्रम के कुछ नहीं देता। तो अपने परिश्रम को बढ़ा दीजिएगा, अपने कार्य क्षेत्र में फोकस रखिएगा, क्योंकि बाधाएं आएंगी, ऑब्स्टेकल्स बहुत आएंगे, लेकिन अगर आपने निरंतरता रखी, अगर आपने स्टेबिलिटी रखी, अगर आपने फोकस रखा, तो ये महीना कहीं ना कहीं आपके लिए अच्छा भी हो सकता है। और दिख भी रहा है कि संभावना पूरी है कि अच्छा जाएगा। बस ऑब्स्टेकल्स को किस तरह से मैनेज करते हैं ये डिसाइड करेगा कि महीना कितना शुभ है। आपके जो दसवें भाव के स्वामी हैं, क्योंकि लाभ स्थान में ही बैठे हैं और राहु के साथ बैठे हैं, तो जो लोग विदेश जाना चाह रहे थे महीना अच्छा है। और जैसे मैंने शुरू में कहा था, राहु दसवें घर में आने के लिए तत्पर हैं, क्योंकि राहु उल्टा चलते हैं, तो विदेश जाने की संभावनाएं अब आपके लिए और खुलने वाली हैं। तो जो लोग विदेश में काम करना चाहते थे, अप्लाई करना शुरू कर दीजिए, आपके लिए समय बहुत अच्छा है विदेश जाने के लिए। और क्योंकि दसवें भाव के स्वामी लाभ स्थान में ही बैठे हैं, अपने करियर से इनकम बढ़ाने के लिए भी, ज़्यादा अर्न करने के लिए भी महीना अच्छा है, महीना श्रेष्ठ है।
आपके जो लग्न के स्वामी हैं वो दसवें भाव से छठे में बैठे हैं और वहीं बैठे रहेंगे, यानी कि कार्यभार बहुत ज़्यादा रहेगा और कलीग्स भी आपके लिए कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स इस महीने क्रिएट करते रहेंगे। तो जैसा मैंने शुरू से कहा है कि ऑब्स्टेकल्स अवश्य आएंगे, तो उनके लिए तैयार हो जाइएगा। मंगल और सूर्य की बात मैं वैसे कर चुका हूं, पुनः करूंगा। मंगल दिग्बल लूज कर चुके हैं, सूर्य दिग्बल लूज कर जाएंगे और सूर्य भी आपके चौथे स्थान में आ जाएंगे। और जब मंगल सूर्य दिग्बल लूज कर देते हैं तो व्यक्ति का व्यक्ति की जो अथॉरिटी होती है स्पेशली कार्य क्षेत्र से, वो खत्म हो जाती है। तो जो लोग बड़ी पोस्ट पे काम करते हैं, थोड़ा अपने ऑर्डर्स को मनवाने के लिए आपको एक्स्ट्रा एफर्ट्स डालने पड़ेंगे। लेकिन जो लोग नॉर्मल पोजीशंस पे पोजीशंस पे काम करते हैं, बहुत बड़ी पोजीशंस पे काम नहीं करते, उनके लिए फिर भी ये सूर्य मंगल अच्छा प्रभाव दे सकते हैं। कारण क्या है कि एक तो दोनों मित्र ग्रह हैं और चौथे घर में जब आएंगे तो मिलकर दसवें घर को देखेंगे और दोनों ही ऊर्जात्मक भी हैं, यानी कि कार्य क्षेत्र में आपकी ऊर्जा भी थोड़ी बढ़ेगी। और मंगल लाभ स्थान के स्वामी हैं और चौथे घर में जब बैठेंगे तो आपके दसवें घर को देखेंगे, यानी कि कार्य क्षेत्र में लाभ बढ़ने की संभावना भी है। और सूर्य तीसरे घर के स्वामी हैं, यानी कि लॉजिकल थिंकिंग से अपनी प्रॉब्लम्स का भी सॉल्यूशन निकाल लेंगे। तो महीना अच्छा है, लेकिन जो तीन जो दो तीन मैंने नकारात्मक चीज़ें बोली हैं उनका ध्यान रखिएगा। क्या क्या ऑब्स्टेकल्स हैंडल करने हैं, फोकस रखना है। और जो लोग बड़ी पोस्ट पे काम करते हैं, अपने ऑर्डर्स मनवाने के लिए थोड़ा ज़्यादा मेहनत आपको करनी पड़ेगी। तो ओवरऑल महीना ठीक ठाक है। अगर हम अर्थ त्रिकोण को देखें दो छः दस, इसमें शुक्र ही रहेंगे और वो मार्गी हो जाएंगे। ये भी कहीं ना कहीं बता रहा है कि धन आपका कार्यक्षेत्र से बढ़ सकता है। महीना अच्छा है, लाभ उठाइएगा। आ, कुछ विशेष प्रिडिक्शंस मेरी तरफ से, अपने आप को रिलैक्स रखिएगा। ये महीना कहीं ना कहीं ऐसा है कि जब आपके आ, आप कितने अच्छा स्ट्रेस हैंडलिंग करते हैं वो डिसाइड करेगा कि कितना आगे बढ़ पाते हैं। अगर अपने आप को रिलैक्स नहीं रखा, प्रॉब्लम हो सकती है। मैं इसलिए दोबारा ये कह रहा हूँ कि रिलैक्स रहिएगा, क्योंकि जो मिथुन वाले लोग होते हैं ये आ, थोड़ा सा जल्दी डर तो नहीं जाऊँगा कहेंगे, लेकिन थोड़ा सहम जल्दी जाते हैं। दुनिया भर का टैलेंट होता है, लेकिन जब डिसीजन मेकिंग करना होता है तो ये कहीं ना कहीं हिचकिचा जाते हैं। अपने टैलेंट को दिखाना होता है तो हिचकिचा जाते हैं और डबल माइंडेड अधिकतम रहते ही हैं, क्योंकि द्विस्वभाव है। तो रिलैक्स रहिएगा, रिलैक्स रहेंगे, अच्छे डिसीजन ले पाएंगे। जो काम नहीं कर सकते उसके लिए मना कर दिएगा। कभी कभी क्या होता है, व्यक्ति आगे बढ़ने के चक्कर में ऐसा काम स्वीकार कर लेता है जो नहीं कर सकता। उससे होता क्या है कि बाद में जब आप वो काम नहीं कर पाते या गलत कर देते हैं तो जो बनी बनाया आपका नाम है वो भी ख़राब हो सकता है। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, नई चीज़ सीखने का प्रयास कीजिएगा, ये आपके लिए बहुत मददगार रहेगी आगे के लिए भी। और कहीं ना कहीं ये महीना आपको अचीवमेंट्स कुछ ना कुछ करवा सकता है, रिकग्निशन दिलवा सकता है। अपने माइंड को बहुत क्लियर रखना पड़ेगा। मैं पहले ही बता चुका हूँ, फोकस पर आपको काम करना है। और इसके साथ ही आपको अपने ऊपर विश्वास बहुत बढ़ाना है कि आप जिस पोजीशन तक पहुँचे हैं वो आप डिज़र्व करते हैं। इस महीने दो तीन दिन अवश्य ऐसे आएंगे जहाँ पे आप सेल्फ डाउट करेंगे कि नहीं, आप आगे बढ़ने के लायक नहीं हैं। उस जोन में आपको ज़्यादा नहीं जाना और स्टेबिलिटी पर बहुत काम कीजिएगा। ये महीना स्टेबिलिटी का आपके टेस्ट होने वाला है। कुछ नेगेटिव पॉइंट्स मेरी तरफ से वही पुनः कहूँगा कि जितना कंसिस्टेंसी मेंटेन कर सकते हैं उतना अच्छा रहेगा। इस महीने होगा क्या, तीन दिन तो बहुत अच्छा काम करेंगे, फिर चौथे दिन एकदम सब गड़बड़ कर देंगे। उस चीज़ पर आपको काम, काम करना है, प्रायोरिटी बहुत देनी है आपको कार्य क्षेत्र को, और थोड़ा अपना व्यक्तित्व, थोड़ा अपना नेचर भी थोड़ा सा हंसमुख रखिएगा, क्योंकि आपको जज किया जाएगा, आपकी बॉडी लैंग्वेज को जज किया जाएगा, तो थोड़ा अपना रवैया हंसमुख रखेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। यदि आप फाइनेंस से जुड़ा, ज्वेलरी इंडस्ट्री से जुड़ा कुछ कार्य करते हैं, फैशन इंडस्ट्री से जुड़ा, फूड इंडस्ट्री से जुड़ा या फिर एग्रीकल्चर इंडस्ट्री से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं तो महीना और अच्छा जाएगा। चलते हैं बिजनेस की तरफ। बिजनेस के लिए महीना ओवरऑल ठीक रहेगा। सप्तम के स्वामी आपके बृहस्पति बनते हैं। पुनः वही कहूँगा जो शुरू में कहा था, वो आपके बाधकेश हैं, लेकिन लाभ स्थान में बैठे हैं, वक्री हो रहे हैं, स्ट्रांग हो रहे हैं। पैसा अवश्य आएगा लेकिन रुक रुक कर आएगा। तो जब कुछ बाधाएं आ जाएं, ऑब्स्टेकल आ जाए तो परेशान नहीं होगा होइएगा। ये समझ जाइएगा कि ये बृहस्पति महाराज का प्रभाव है, क्योंकि वो आपके बाधकेश हैं। पैसा अवश्य देंगे लेकिन थोड़ा रुक रुक कर, काम थोड़ा आपके अटकाएंगे, काम थोड़ा आपके डिले करवाएंगे, लेकिन अंततः आपको अच्छा रिजल्ट अवश्य देके जाएंगे। एक और अच्छी चीज़ यह है कि मंगल की दृष्टि आपके सप्तम भाव पर है। सप्तम भाव बिजनेस का होता है, तो लाभ स्थान के स्वामी है मंगल, तो उनकी दृष्टि सप्तम भाव पर यानी कि लाभ आपको अवश्य दिलवाएगी। लेकिन यही जो मंगल है वो छठे घर के स्वामी हैं और छठा भाव सप्तम भाव से बारहवां है, यानी कि बिजनेस में एक्सपेंसेस बढ़ेंगे, तो अपने खर्चों पर जितना नियंत्रण रख सकते हैं उतना अच्छा होगा। आ, लेकिन ऐसा दिख रहा है कि यदि आपका बिजनेस कुछ ऐसा कुछ ऐसा है जिसमें मशीनरी आदि का उपयोग होता है, ऑटोमोबाइल का उपयोग होता है, कुछ कुछ भी टेक्निकल मशीनरी का उपयोग होता है, तो उस पर खर्चा बढ़ेगा। हो सकता है कुछ नया खरीदना पड़े, तो हाँ खर्चा तो आपका बढ़ता हुआ दिख रहा है, तो इसलिए जो गैर ज़रूरती खर्चे हैं उनको कम करने का प्रयास कीजिएगा। सूर्य का राशि परिवर्तन आपके चौथे भाव पे हो रहा है, जो सप्तम से दसवां स्थान है, यानी कि कुछ अटके हुए काम महीने के मध्य भाग के बाद पूर्ण हो सकते हैं और सरकार से लाभ मिल सकता है। सरकार का कुछ अटका हुआ कार्य था वो पूर्ण हो सकता है। और यदि आपका कुछ ऐसा बिजनेस है जिसमें आप सरकार के साथ मिलकर काम करना चाहते थे, आपको सरकारी कोई कॉन्ट्रैक्ट चाहिए था, उसके लिए भी महीने के मध्य भाग के, बा, के बाद का जो समय है वो अच्छा है, वो श्रेष्ठ है। तो महीना अच्छा दिख रहा है। सप्तम से अष्टम में शुक्र भी मार्गी हो जाएंगे। किसी भी भाव से अष्टम में जब कोई शुभ ग्रह आता है तो उसकी उसके संबंध में जो स्टेबिलिटी होती है, धन होता है, वो बढ़ता है, या कुछ जो पॉजिटिव पॉइंट्स होते हैं वो बढ़ता है। तो सप्तम से अष्टम में शुक्र का मार्गी होना यानी कि धन तो अवश्य आएगा, लेकिन जैसा मैं शुरू से कहता आ रहा हूँ, बृहस्पति का वक्री होना और आपके लिए बाधकेश होना चीज़ों को रोकेगा अवश्य, आपके लिए ऑब्स्टिकल्स तैयार रहेंगे। आप कितना ऑब्स्टिकल्स को ढंग से हैंडल करते हैं यही डिसाइड करेगा महीना बिजनेस में कितना अच्छा जाने वाला है। कुछ विशेष पॉइंट्स मेरी तरफ से, ये महीना कहीं ना कहीं आपको फ्यूचर की एक झलक दिखा जाएगा कि हाँ, अगर आपने इन चीज़ों पर काम किया तो आपका बिजनेस बहुत तेज़ गति से आगे बढ़ेगा।
स्टेबिलिटी और डिटर्मिनेशन, ये बहुत महत्वपूर्ण दो शब्द हैं जिनको आप याद कर लीजिए, क्योंकि इस महीने इन दोनों में से किसी भी चीज़ में कमी आई, आपके बिजनेस में अच्छा खासा काम जो आपके पास आ रहा था वो भी चला जाएगा। तो स्टेबिलिटी रखनी है और जहाँ पे कंफ्यूज्ड हो वहाँ पे गाइडेंस ले लीजिएगा। इसके साथ ही आपको यदि कोई अच्छी इन्वेस्टमेंट की अपॉर्चुनिटी भी मिलती है इस महीने अपने बिजनेस में, वो अवश्य लीजिएगा, उस पर काम अवश्य कीजिएगा। अपने बिजनेस की ग्रोथ के लिए क्या-क्या रिक्वायरमेंट है उसके बारे में आपको एनालाइज करना पड़ेगा, आपको रिसर्च करना पड़ेगा, स्टडी करना पड़ेगा और इन सब चीज़ों के लिए महीना अच्छा है। एक विशेष चीज़ कहूँगा, यदि आपका बिजनेस पार्टनरशिप वाला है और अगर पार्टनर्स के साथ कुछ वाद विवाद चल रहे थे तो वो चीज़ें इस महीने बहुत आराम से सॉल्व हो सकती हैं, लेकिन इनिशिएटिव आपको लेना पड़ेगा, थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ भी करना पड़ सकता है। प्रयास कीजिएगा, चीज़ें अवश्य ठीक हो सकती हैं। एक चीज़ कहूँगा, ऐसा लग रहा है कि थोड़ा सा आप चेंजेस को एक्सेप्ट नहीं कर रहे, और जो व्यक्ति आज के समय में चेंजेस को एक्सेप्ट नहीं करता वो पीछे रह जाता है। तो जो भी बदलाव आ रहे हैं या बदलाव लाए जा रहे हैं या परिस्थितियों में बदलाव आ रहे हैं, उन सबको, उन सब के हिसाब से अपने आप को बदलने का प्रयास अवश्य कीजिएगा। कुछ नेगेटिव पॉइंट्स, एक, आप कहीं ना कहीं खर्चा अपने आप ही बढ़ाएंगे। जैसे मैंने कहा था कि आपका खर्चा बढ़ेगा, तो अपनी ही गलती से अपने खर्चे और बढ़ाते हुए दिख रहे हैं। कुछ ऐसे पॉइंट्स आ सकते हैं जहाँ पे गैर ज़रूरती खर्चा करेंगे और वो छोटे-छोटे खर्चे महीने के अंत में जब देखेंगे बहुत बड़ा हो जाएगा। इसके साथ ही अ, अपनी गलतियों को ना सुधारना। इस मोमेंट पे ऐसा लग रहा है कि बहुत सारी छोटी-छोटी गलतियां आपके बिजनेस में हो रही हैं जिसके बारे में आपको पता भी है, लेकिन आप उनको टाले जा रहे हैं, और वो अगर इस चीज़ पर आपने इस, इस महीने कोई एक्शन नहीं लिया तो उसका एक नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। ओवरऑल महीना अच्छा है। जो कुछ पॉइंट्स मैंने बताए हैं ध्यान दीजिएगा। यदि आप फैशन इंडस्ट्री, यदि आप कलात्मक किसी चीज़ से जुड़े हैं, यदि आपका इंटीरियर्स का काम है, ऑटोमोबाइल का काम है, कुछ मशीनरी का काम है, केमिकल्स का काम है, या एजुकेशन संबंधित कुछ कार्य है, तो महीना आपके लिए अच्छा जाएगा। बात करते हैं इनकम, इन्वेस्टमेंट और एक्सपेंसेस की। सबसे पहले इन्वेस्टमेंट की ही बात करते हैं। शुरुआती दस दिन बहुत शुभ हैं, बीच के दस दिन भी अच्छे हैं। आ, कोई अगर आपका नुकसान हो गया तो इसकी भरपाई भी हो सकती है। जो अंतिम दस दिन है यहाँ पर थोड़ा इन्वेस्टमेंट कम कीजिएगा, लेकिन इन्वेस्टमेंट की अपॉर्चुनिटी स्टडी ज़्यादा कीजिएगा। जहाँ तक इनकम की बात है, देखिए लाभ स्थान में बृहस्पति हैं, अपने आप ही उनका लाभ स्थान में बैठना अच्छा ही होता है। पैसा आपका बढ़ ही रहा होगा, अधिकतम लोगों का जिनकी दशा अंतर्दशा थोड़ी ठीक चल रही है तो उनका पैसा बढ़ ही रहा होगा। और इसके साथ ही धन स्थान में यानी कि दूसरे घर में शुक्र भी होंगे और वो मार्गी हो जाएंगे, पैसा बढ़ेगा। लेकिन मैंने एकदम शुरुआत में कहा था कि बारहवें घर के स्वामी जब धन स्थान में आते हैं तो विदेश से पैसा आ सकता है, लेकिन खर्चे अवश्य बढ़ते हैं। तो इस महीने खर्चे आपके काफ़ी बढ़ने वाले हैं। किस किस चीज़ पर खर्चा होगा? कुटुंब स्थान में बैठे हैं तो घर पर बहुत खर्चा होगा, खाने पीने की चीज़ों पर बहुत खर्चा होगा, ग्रॉसरीज पर बहुत खर्चा होगा। हो सकता है इस महीने बाहर डिनर्स पर, आउटिंग्स पर, लंचेस पर बहुत जाएं, उसके कारण खर्चा बढ़ता हुआ दिख रहा है। ऐसा भी दिख रहा है कि इस महीने काफ़ी सोशल इवेंट्स भी होंगे, पार्टीज़ होंगी, शादी आदि या कुछ और हो सकता है, कोई आपका इवेंट हो सकता है फैमिली का या दोस्तों का, उस पर बहुत खर्चा होगा। और इसके साथ ही अपनी लाइफस्टाइल को चेंज करने के लिए बड़ा खर्चा करते हुए दिख रहे हैं, कुछ बहुत बड़े बदलाव लाने के लिए बहुत बड़ा खर्चा करते हुए दिख रहे हैं। और कुछ ऐसी चीज़ है जो आप टाले जा रहे थे, कोई ऐसा खर्चा है जो आप बहुत लंबे से लंबे समय से टाले जा रहे थे, वो खर्चा आपको शायद इस महीने अचानक से करना पड़ सकता है। तो खर्चे थोड़े बढ़ेंगे लेकिन पैसा भी आता हुआ दिख रहा है। चलते हैं लव लाइफ की तरफ। सबसे पहले नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन की बात करते हैं। बहुत शुभ महीना दिख रहा है। संभावना पूरी है कि अगर बातचीत बंद हो गई थी तो इस महीने बातचीत पुनः स्टार्ट हो सकती है, तो इस संबंध में अच्छी चीज़ें दिख रही हैं। जहाँ तक नए रिलेशनशिप की बात भी है, उसके लिए भी महीना बहुत अच्छा दिख रहा है। तो ये महीना नया रिलेशनशिप भी स्टार्ट हो सकता है। अगर बातचीत बंद हो गई थी, जिसको आज के टर्म में आज के यंगस्टर्स नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन कहते हैं, तो वो बातचीत भी पुनः स्टार्ट हो सकती है। अब बात करते हैं जो लोग रिलेशनशिप में हैं। देखिए, शुक्र वक्री हो गए थे अगस्त में। मैंने बताया था कि कई लोगों के जीवन में रिलेशनशिप में, मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम आई होगी, अचानक से आई होगी। तो अब पंचम के स्वामी भी बन जाते हैं आपके शुक्र, पंचम भाव रिलेशनशिप का होता है, तो वो मार्गी हो जाएंगे इस महीने शुरुआत में ही, तो ये एक अच्छी चीज़ है। और केतु का भी जो नकारात्मक प्रभाव है वो कम होना अब शुरू हो जाएगा, क्योंकि केतु छोड़ने वाले हैं पंचम को और बृहस्पति अपना वक्र प्रभाव डालेंगे पंचम पर, तो कहीं ना कहीं जो प्रॉब्लम्स आ रही थी उनको ठीक करने में मदद करेंगे। तो ये सारी अच्छी चीज़ें हैं, लेकिन पुनः बृहस्पति बाधकेश भी हैं, थोड़ा मिसकम्युनिकेशन आप दोनों के बीच में हो सकता है और ईगो क्लैशेस आप दोनों के बीच में हो सकते हैं। इन चीज़ों पर आपने नियंत्रण रख लिया तो आपका महीना ये रिलेशनशिप के हिसाब से अच्छा ही जाएगा। कम्युनिकेशन पर बहुत ज़्यादा ध्यान, कुछ एक्स्ट्रा ध्यान आपको इस महीने अवश्य रखना पड़ेगा। और मैंने ईगो वाली बात भी कही, कोई भी ऐसी बात गलती से भी मत कीजिएगा जो आपके पार्टनर के ईगो को, सेल्फ रिस्पेक्ट को टच कर जाए, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है, लड़ाई झगड़े में कुछ भी बोल दो वो चल जाता है, लेकिन अगर सेल्फ रिस्पेक्ट, ईगो वाली बातें हर्ट कर गई तो फिर उनको, उनकी भरपाई करना बहुत मुश्किल हो जाता है। मैंने कई रिलेशनशिप, कई मैरिड लाइफ ऐसे टूटते हुए देखे हैं जिसमें सेल्फ रिस्पेक्ट पर हानि पहुंचाई गई है और उसके बाद रिजल्ट बहुत बुरा हुआ। इस चीज़ का ध्यान दीजिएगा। आ, कुछ विशेष प्रिडिक्शंस मेरी तरफ से, थोड़ा माहौल अच्छा रखिएगा, हंसी मजाक कीजिएगा। प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन को भी इस महीने अगर हंसी मजाक के तरीके से आपने सॉल्व करने का प्रयास किया तो हो सकता है, उसकी संभावना पूरी है। कहीं ना कहीं रिलेशनशिप आगे बढ़ता हुआ दिख रहा है। रिएक्टिव मत रहिएगा, अगर आपके पार्टनर आपसे कुछ कहते हैं और आपको बुरा लगता है, पहले समझिएगा कि क्या प्रॉब्लम है, क्यों वो ऐसे बोल रहे हैं। इन चीज़ों पर विचार करना है, अपने पार्टनर को बहुत अच्छी तरह से समझना पड़ेगा आपको। ये महीना ऐसा है जब उनमें चेंजेस बहुत आएंगे, तो क्यों वो चेंजेस आ रहे हैं, हो सकता है कोई प्रॉब्लम हो उनको, कुछ कुछ और चीज़ हो सकती है, कोई और दिक्कत परेशानी हो सकती है, तो उसको समझने का प्रयास कीजिएगा और ज़्यादा कंट्रोलिंग मत बनिएगा। जहाँ ज़्यादा कंट्रोलिंग बने वहीं रिलेशनशिप में प्रॉब्लम आएगी। और अपने पार्टनर को प्रायोरिटी पे रखिएगा। अगर आप रिलेशनशिप में हैं तो कहीं ना कहीं आपके पार्टनर नंबर वन प्रायोरिटी पे होने चाहिए। ठीक है, बाकी चीज़ें भी होती हैं, लेकिन उनके साथ ही नंबर वन प्रायोरिटी पे आपके पार्टनर भी होने चाहिए और इस महीने ये बहुत महत्वपूर्ण रहेगा। कुछ नेगेटिव पॉइंट्स, अगर एक्सप्रेसिव नहीं रह पाए तो प्रॉब्लम होगी, अगर आप सिचुएशन को हैंडल नहीं कर पाए तो प्रॉब्लम होगी, और यदि अपने व्यक्तित्व में फ्लेक्सिबिलिटी नहीं रख पाए, जहाँ पे अड़ियल होंगे वहीं पे रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। ओवरऑल महीना अच्छा है, जो कुछ बातें कही हैं ध्यान रखिएगा। चलते हैं मैरिड लाइफ की तरफ। महीना नेगेटिव नहीं कहूँगा, लेकिन सेंसिटिव अवश्य कहूँगा। कारण क्या है, सप्तम भाव मैरिड लाइफ का होता है। अब शुक्र तो मार्गी हो जाएंगे तो जो अस्थिरता अगस्त के महीने में आई होगी उसमें कमी आएगी, लेकिन सप्तम के स्वामी बृहस्पति इस महीने वक्री हो रहे हैं और जब बृहस्पति वक्री होते हैं या कोई भी ग्रह वक्री होता है, स्ट्रांग अवश्य हो जाता है, लेकिन वो भौतिक चीज़ों में बहुत अच्छा प्रभाव देते हैं। जब कुछ पर्सनल लाइफ की चीज़ें आती हैं उसमें नेगेटिव प्रभाव दे सकते हैं। तो बृहस्पति वक्री हो जाएंगे लाभ स्थान में ग्यारहवें घर में, और महत्वपूर्ण चीज़ यह है कि वो सातवें भाव को देखेंगे भी, यानी कि ये महीना थोड़ा सा उथल पुथल, बहुत ज़्यादा नहीं लेकिन थोड़ी सी उथल पुथल मैरिड लाइफ में ला सकता है। ईगो क्लैशेस बहुत ज़्यादा होंगे और कहीं ना कहीं सूर्य का भी चौथे घर में आ जाना, जो कि सप्तम से दसवां है, अगर दोनों ही पति पत्नी जॉब करते हैं तो इस महीने ईगो क्लैशेस बहुत होंगे और इन लॉस के कारण तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो सकती है। तो यदि ऑलरेडी इन लॉस के कारण प्रॉब्लम चलती है तो इस महीने मैं आपको यही एक सुझाव दूंगा कि उनसे थोड़ी सी दूरी भी बना के रखेंगे या कम रिएक्ट करेंगे, कोशिश करेंगे कि आर्ग्यूमेंट से बचें तो अच्छा रहेगा, लेकिन ये सब नहीं कर पाए तो इन लॉस के कारण आप दोनों के बीच में झगड़े काफ़ी होंगे। मंगल चौथे घर में है और चौथे घर से सप्तम भाव को देख रहे हैं तो लड़ाई झगड़े भी आपके बीच में थोड़े हो सकते हैं। और मंगल क्योंकि छठे घर के स्वामी हैं जो सप्तम से बारहवां स्थान है, यानी कि आर्ग्यूमेंट्स अगर हुए तो बहुत बड़े लेवल पर भी हो सकते हैं। तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, आपके पति या पत्नी की थोड़ी तबीयत भी इस महीने अचानक से बिगड़ सकती है। तो शुरू में ही जैसा मैंने कहा, नेगेटिव महीना नहीं है लेकिन सेंसिटिव महीना अवश्य है। तो कुछ भी ऐसे मोमेंट्स आते हैं जहाँ पे आपको लगता है प्रॉब्लम होने वाली है, उसको हैंडल करने का प्रयास कीजिएगा। कुछ विशेष प्रिडिक्शंस मेरी तरफ से, अपनी तरफ से पॉजिटिविटी रखिएगा, बहुत काम आएगी।
कहीं ना कहीं आपको इस महीने बहुत इनिशिएटिव लेना पड़ेगा। शायद आपके लाइफ पार्टनर उतना इनिशिएटिव इस महीने ना लें, और यही एक कार्य होता है लाइफ पार्टनर का कि जब एक व्यक्ति थोड़ा सा नीचे हो जाता है तो दूसरे जो लाइफ पार्टनर उसको थोड़ा सा ऊपर उठना पड़ता है। एक व्यक्ति कम इनिशिएटिव लेता है तो दूसरे पार्टनर को ज़्यादा लेना पड़ता है। इसी को शादी कहते हैं, इसी को एक तरह का विवाह का बंधन कहते हैं। तो इस महीने तैयार रहेगा, इनिशिएटिव आपको ज़्यादा लेने पड़ेंगे। बदलाव बहुत आएंगे जैसे जैसे महीना आगे बढ़ता जाएगा, लेकिन मे बी शुरुआत में वो बदलाव हैंडल करने में प्रॉब्लम हो आपको, लेकिन अंततः वो बदलाव आपके वैवाहिक जीवन को अच्छी डायरेक्शन में ही लेकर जाने वाले हैं। तो ओवरऑल महीना अच्छा है। कहीं ना कहीं यात्रा के योग भी आपके अपने लाइफ पार्टनर के साथ इस महीने बन रहे हैं, तो यदि ऐसा कुछ होता है तो उस समय का लाभ अवश्य उठाइएगा। जो दंपत्ति संतान प्राप्ति के लिए ट्राई कर रहे थे उनके लिए भी महीना कहीं ना कहीं अच्छा है। आ, कुछ नेगेटिव पॉइंट्स, कभी-कभी आप बहुत मिसअंडरस्टूड कर देंगे अपने लाइफ पार्टनर को और वहाँ पर उन पे आरोपीकरण भी कर सकते हैं, तो आरोपीकरण से बचिएगा, पहले समझिएगा कि सिचुएशन क्या है। आ, इसके साथ ही अपने लाइफ पार्टनर से बिना पूछे कुछ बड़ा निर्णय लेना, इसकी संभावना बन रही है। यदि आपने कुछ ऐसा किया तो उसके कारण भी वैवाहिक जीवन में प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। स्टूडेंट्स, एग्जाम से शुरू करेंगे। शुरुआती दस दिन अच्छे हैं, लेकिन थोड़ा क्रिएटिव रहेगा, अपने पढ़ने के तरीकों में थोड़ा क्रिएटिविटी लाइएगा। जो मध्य के दिन है यहाँ पर ध्यान भटकेगा आपका, ज़्यादा किसी पे डिपेंडेंट मत रहिएगा। और जो अंतिम दस दिन है ये तो बहुत शुभ है, तो एग्जाम्स के लिए महीना अच्छा है। स्टूडेंट्स के लिए ओवरऑल महीना शुभता लेकर आ रहा है। पंचम के स्वामी, पंचम भाव स्टूडेंट्स का होता है, पंचम के स्वामी मार्गी हो जाएंगे शुक्र, तो जो बाधाएं आ रही थी वो कम होंगी। बुध जो स्टूडेंट्स के कारक हैं, स्टडी के कारक हैं, वो भी मार्गी हो जाएंगे। बुध आदित्य योग महीने के मध्य भाग तक बनाकर बैठेंगे, ये भी अच्छा है। और बृहस्पति जो लाभ स्थान में बैठकर पंचम को देख रहे हैं, वो नई अपॉर्चुनिटीज़ देंगे आपको, नए नई आशाएं आपको देंगे। लेकिन ध्यान रखिएगा, वक्री वक्री ग्रह आराम से रिजल्ट नहीं देता, बहुत मेहनत करने के बाद देता है। तो मेहनत अपनी जारी रखिएगा, शॉर्टकट्स मत लीजिएगा, अदरवाइज प्रॉब्लम हो सकती है। जो अपॉर्चुनिटीज़ हाथ से निकल गई थी वो वापस आ सकती हैं। ऐसे स्टूडेंट जो बार बार कोई एग्ज़ाम दे रहे थे, नहीं हो रहा था, और यदि उनका इस महीने कोई एग्ज़ाम पड़ता है तो ये बृहस्पति का वक्र प्रभाव अच्छे रिजल्ट आपको उसमें दे सकता है। तो ओवरऑल ये महीना अच्छा है। बस दो तीन चीज़ें कहूँगा अपनी तरफ से। एक तो आध्यात्मिक रहिएगा, मेडिटेशन कीजिएगा, बहुत मदद करती है स्टूडेंट्स को। क्रिएटिविटी अवश्य रखिएगा, क्यूरियस रहिएगा क्या हो रहा है आसपास, और ज़्यादा किसी पर भरोसा मत कीजिएगा। और सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है अपने आप को समझने का प्रयास कीजिएगा। महीना अच्छा है। सेहत की तरफ चलते हैं। सेहत के लिए महीना ठीक ठाक है। एक तो आपके लग्न के स्वामी मार्गी हो जाएंगे पुनः, ये ठीक है, और शुक्र भी मार्गी हो जाएंगे जो आपके मारक स्थान में बैठे हैं, तो ये भी ठीक है। कहीं ना कहीं शुभता आ रही है। ध्यान ये देना है कि बृहस्पति वक्री हो रहे हैं, उनकी दृष्टि लग्न के स्वामी पर बनी रहेगी। तो ये जो शुरुआती पंद्रह दिन है, यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान ज़्यादा दीजिएगा, क्योंकि यहाँ तक तो आपके लग्न के स्वामी भी वक्री रहेंगे ही और बृहस्पति का वक्र प्रभाव भी आ रहा है, तो बहुत नेगेटिव नहीं कहूँगा, लेकिन ध्यान आपको रखना है। मेजरली क्या प्रॉब्लम हो सकती है, गले की प्रॉब्लम बहुत तंग करेगी, थायराइड की प्रॉब्लम यदि आपको है दिक्कत बढ़ेगी, आंखों की प्रॉब्लम बहुत तंग करेगी, डायबिटीज़ जिनको है बहुत ज़्यादा ध्यान दीजिएगा, स्पेशली अपने खाने पीने पर बहुत ध्यान दीजिएगा। फेस्टिव सीजन्स आ रहे हैं तो थोड़ा सा अपने ऊपर नियंत्रण रखिएगा, ठीक है, थोड़ा बहुत तो चलता है, लेकिन नियंत्रण अपनी डाइट पर बहुत आपको रखना पड़ेगा। और इसके साथ ही जिनको हृदय संबंधित प्रॉब्लम है या उच्च रक्तचाप है, हाई बीपी, उनको भी बहुत इस महीने ध्यान देना है। शुरुआती जो दस दिन है यहाँ पर प्राइवेट पार्ट से जुड़ी कोई प्रॉब्लम, पेट से जुड़ी कोई प्रॉब्लम और जोड़ों का दर्द, जो मध्य भाग है, मध्य दस दिन है, यहाँ पर भी कोई इन्फेक्शन तंग कर रहा है, दांतों की कोई प्रॉब्लम तंग कर सकती है और यहाँ पे भी जोड़ों का दर्द दिखा रहा है। जो अंतिम दस दिन है यहाँ पर पेट से संबंधित प्रॉब्लम, कानों से संबंधित प्रॉब्लम, डाइजेस्टिव इश्यूज बहुत तंग करेंगे और यहाँ पर भी इन्फेक्शंस आपको तंग करेंगे। तो इन्फेक्शंस का डर थोड़ा इस महीने ज़्यादा दिख रहा है, ध्यान रखिएगा। उपाय की बात करते हैं, कब करना है, महीने की शुरुआती किसी भी दिन में कर लेंगे अच्छा रहेगा, एक ही बार करना है। क्या उपाय है, गौशाला में घास का आपको दान करना है या गौ माता को घास खिलानी है। नहीं डायरेक्टली जा सकते तो किसी के थ्रू करवा दीजिएगा, डोनेशन करवा दीजिएगा। किसी ज़रूरतमंद को खाने का आपको दान करना है और या तो मंदिर में जाकर या घर पे ही आपको गणेश जी को दो तरह की मिठाइयों का भोग लगाना है और इसके साथ ही आपको ओम लंबोदराय नमः मंत्र का एक सौ आठ बार जाप करना है और ओम वक्रतुंडाय नमः मंत्र का भी एक सौ आठ बार जाप करना है। ये उपाय आप कर लेंगे, आपके लिए अधिकतम प्रभाव अच्छे ही रहेंगे। आशा करता हूँ कि वीडियो आपके काम आएगी। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः।